गुड मॉर्निंग बच्चों। तो जैसा कि हमने पहला चैप्टर स्टार्ट किया था, अभी तक हम कणों के अभिलाक्षणिक गुणों को पढ़ रहे थे और उम्मीद है कि आपको कणों के अभिलाक्षणिक गुणों के बारे में पता चल गया। मुख्य रूप से तीन गुण हैं और सबसे पहला तो हमने ये पढ़ा था कि ये कण बहुत छोटे होते हैं। उसके अलावा जो तीन अभिलाक्षणिक गुण थे उसमें हमने पढ़ा कि जो कण हैं उनके बीच स्थान होता है। दूसरा, इन कणों में गति होती है। तीसरा, इन कणों में आकर्षण बल होता है। ठीक है, तो अब हम अगले टॉपिक पर आते हैं जिसका नाम है पदार्थ की अवस्थाएँ। जैसा कि मैंने चैप्टर के स्टार्ट में आपको बताया था कि हम इस चैप्टर में सिर्फ भौतिक गुणों का अध्ययन करेंगे। यहाँ पे हमने बोला था कि भौतिक गुणों के आधार पर पदार्थ के बारे में ज्ञान अर्जित करेंगे। ठीक है, तो भौतिक अवस्थाओं के बारे में अब हम पता लगाते हैं कि पदार्थ किन किन अवस्थाओं में इस ब्रह्मांड में होता है। तो पदार्थ की मुख्य अवस्थाएँ, जैसा कि आपको पहले भी पता होगा, ठोस, द्रव और गैस हैं। ये ठोस, द्रव और गैस क्यों हैं, जबकि बनते तो सभी पदार्थ कणों से ही हैं। तो ये कुछ पदार्थ ठोस, द्रव और कुछ गैस क्यों होते हैं? ये इनके जो कण हैं उनके गुणों के कारण होता है। आइए इनके कणों की जो विभिन्न विशेषताएँ हैं उनके बारे में अध्ययन करें। सबसे पहली अवस्था है हमारी ठोस, दूसरी द्रव, तीसरी गैस। छोटा सा इनके बारे में फटाफट एक रिव्यू ले लेते हैं जो अभी तक आपको नॉलेज है। तो देखिए, पदार्थ की ये तीन अवस्थाएँ। जब हम ठोस की बात, ये प्लेट है हमारे पास, ये पानी है इसके अंदर और ये गुब्बारे के अंदर हवा भरी है, तो ये ठोस, ये द्रव है और ये गैस है। ठीक है, इनके बारे में क्या कहा गया है, हमने बोला कि कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। तो देखो, रिक्त स्थान कणों के बीच कहाँ आपको ज़्यादा लग रहा है। यहाँ पर जब ठोस की बात करें तो यहाँ पर रिक्त स्थान ना के बराबर है, बहुत कम है। ठीक है, अब इनमें थोड़ा स्पेस बढ़ गया है। देखिए, इन कणों की बात करें, इनमें स्पेस बढ़ गया है, तो द्रव के कणों में रिक्त स्थान ठोस से ज़्यादा होता है, ठोस की अपेक्षा ज़्यादा होता है। और जब हम गैस की बात करेंगे, देखो यहाँ पर गैस के कणों में ये स्पेस अत्यधिक हो जाता है, रिक्त स्थान अत्यधिक हो जाता है। ये बेसिक जैसी नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो इन कणों के रिक्त स्थान के बारे में हमें क्या पता चला कि ठोस के अंदर यह रिक्त स्थान अत्यधिक कम होता है, द्रवों में कणों का रिक्त स्थान ठोस के कणों की अपेक्षा थोड़ा ज़्यादा होता है और गैस में कणों के बीच का रिक्त स्थान अत्यधिक होता है। अब बात करते हैं आकर्षण बल की। तो ये जो कण हैं, ये ठोस के कण जो हैं बहुत नज़दीक हैं, तो नज़दीक होने के कारण इनमें आकर्षण बल अत्यधिक होगा। चुंबक जितने नज़दीक होगा एक दूसरे के, उतना ही वो एक दूसरे को ज़्यादा स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेंगे। थोड़ा दूर करते जाएंगे तो जैसे चुंबक के बीच आकर्षण बल कम होता जाएगा, वैसे ही इसमें भी होगा। तो जब रिक्त स्थान बढ़ेगा, अब कण थोड़े दूर हैं, तो इनके बीच का आकर्षण बल ठोस के कणों की अपेक्षा अब कम हो जाएगा। और जब गैस के कणों की बात करेंगे तो गैस के कण तो बहुत दूर दूर हैं, तो इनके बीच का आकर्षण बल ना के बराबर है, अत्यधिक कम है, यानी ना के बराबर, ऐसा कह सकते हैं हम, ना के बराबर। वैसे यहाँ पर जो हमने रिक्त स्थान की बात की थी, ये कम इतना है कि ना के बराबर बोल सकते हैं इसको। रिक्त स्थान ना के बराबर होता है ठोस में, और यहाँ आकर्षण बल ना के बराबर होता है गैस में। तो ये समझ आ गया आपको, ठीक है। तीसरा जो अभिलाक्षणिक गुण था वह था गतिज ऊर्जा, यानी कणों में गति होती है। जब आप देखेंगे ठोस में तो कण बिल्कुल क्लोज हैं एक दूसरे के, तो इनमें स्पेस ही कम है, तो ये गति कहाँ करेंगे, इसलिए इनके बीच, ठोस के बीच कणों में गतिज ऊर्जा अत्यधिक कम होती है। अब इनमें द्रवों की बात करें तो ये स्पेस थोड़ा बढ़ जाता है, इसलिए ठोस की अपेक्षा थोड़ी ज़्यादा होती है गतिज ऊर्जा। और जब गैस की बात करेंगे तो गैस में तो स्पेस बहुत ज़्यादा है, तो जितनी मर्जी गति कर लेंगे तो एकदम घूमेंगे इधर उधर इधर उधर, ठीक है, ऐसे ऐसे चारों तरफ घूम सकते हैं, ये दौड़ सकते हैं, इसलिए इनकी गतिज ऊर्जा अत्यधिक होती है। ठीक है, ये समझ गए आप। तो ठोस, द्रव और गैस, क्यों ठोस, द्रव और गैस हैं? क्योंकि इनके कणों के जो अभिलाक्षणिक गुण हैं उनमें विभिन्नता आती है। रिक्त स्थान ठोस में कम है, द्रवों में ज़्यादा है और गैस में बहुत ज़्यादा है। उसी प्रकार गतिज ऊर्जा भी वैसी ही है। अगर इनमें स्पेस कम है तो इनमें गति करने के लिए स्थान कम मिलेगा, इसलिए गतिज ऊर्जा कम है। द्रवों में स्पेस ज़्यादा मिल रहा है, इसलिए गतिज ऊर्जा ज़्यादा है और गैस में ये सर्वाधिक है। और आकर्षण बल की बात करें तो वह उल्टा चल पड़ेगा अब, क्योंकि यहाँ पर स्पेस बहुत कम है ठोस में, इसलिए आकर्षण बल बहुत ज़्यादा होगा। बहुत ज़्यादा नज़दीक हैं कण एक दूसरे के, इसलिए आकर्षण बल भी अत्यधिक होगा। अब जैसे ही गैस की तरफ बढ़ते जाएंगे स्पेस बढ़ता जाएगा, तो उनके बीच का आकर्षण बल कमज़ोर होता जाएगा। ठीक है, तो ये आपने समझना अच्छे से।
अब देखिए ठोस अवस्था की बात करेंगे। हमारे पास पेन, किताब, सुई, लकड़ी, छड़, ठीक है, ये सब हैं, ठोस हैं। इनके बारे में हम कहेंगे इन वस्तुओं के चारों ओर पेंसिल घुमाकर इनके आकार का रेखांक रेखाचित्र बनाएं। क्या इन सभी का निश्चित आकार, स्पष्ट सीमाएं और स्थिर आयतन है? बिल्कुल। देखिए, चाहे कोई पेन ले लो, चाहे कोई पत्थर ले लो, इनका आकार ऐसा ही रहेगा जब तक हम इनको तोड़ेंगे नहीं, तो ये आकार नहीं बदलेगा अपने आप। और इनका आयतन भी स्थिर होता है। देखो, आकार तो पत्थर का ऐसा ही रहेगा, पेन का ऐसा रहेगा, जैसा भी है। अब इनका जो स्थान घेरने का एरिया है उतना ही स्थान घेरेंगे ये जितना घेरते हैं, तो निश्चित आकार है इनका और स्थिर आयतन होता है, ठीक है। हथौड़े से मारने पर ये टूट जाते हैं, ठीक है। और एक और ख़ास बात, हमने विसरण पढ़ा था कि एक पदार्थ के कण, एक पदार्थ के कण दूसरे में समा जाते हैं, ठीक है, तो दूसरे के अंदर चले जाते हैं, इसे विसरण कहेंगे। तो ठोस में ये विसरण जो है ये नहीं होता, संभव नहीं है। बल लगाकर इनको संपीड़ित करने का प्रयास करें, फोर्स लगाएंगे इस तरफ से इस तरफ से, तो क्या पिचक जाएगा पत्थर? नहीं पिचक सकता ना, इसलिए संपीड़ित नहीं हो सकते ये। जबकि हम ऐसी ही बात अगर द्रवों के लिए करें तो हम क्या देखते हैं कि द्रवों का क्या निश्चित आयतन और निश्चित आकार होता है। देखिए, मैंने एक गिलास में ये 50 एम एल पानी लिया। अब अगर मैं इसको कटोरी में डालूंगा तो 50 एम एल का 60 एम एल तो नहीं हो जाएगा, 50 एम एल ही रहेगा। यानी द्रवों का आयतन भी स्थिर होता है, ठीक है। ठोस का आयतन भी स्थिर था, द्रवों का आयतन भी स्थिर है। फर्क कहाँ आएगा? फर्क आएगा इसके आकार में, निश्चित आकार। तो ये मैंने गिलास में 50 एम एल पानी डाला। अब जब मैं इसको कटोरी में डाल दूंगा तो इसका आकार कैसा हो जाएगा? ऐसा। पहले गिलास के आकार का था, अब ऐसा। जब फर्श पे फैला दूंगा तो वो बिखर जाएगा। तो आकार निश्चित नहीं है, तो वो चेंज हो रहा है। उसी प्रकार गैस की बात करेंगे तो गैस का तो कोई आकार है ही नहीं, किसी भी बर्तन में डालो वैसी हो जाएगी, और एक निश्चित आयतन भी नहीं होता उसका। आप देखेंगे कि आपके, आप, आप किसी गुब्बारे वाले को देखेंगे, उसके पास एक सिलेंडर होता है हवा का, वो गुब्बारे फुला रहा है, ठीक है। तो इस सिलेंडर में भरी हुई हवा, देखिए इतना स्थान उसने घेरा है। अब वो जब गुब्बारे में आती है तो इतना स्थान घेर रही है, और इस आकार के कोई हजार गुब्बारे फुला कर वो बेच देता है इतनी सी गैस में से। यानी पहले इसका आकार इतना था, अब इसके देखिए आयतन इसका बढ़ गया।
यही जो सिलेंडर था, इतने से स्थान में जो हवा थी वो इतने सारे स्थान में भी फैल जाएगी। यानी अब हवा का ना तो वायु का कोई निश्चित आकार होता है और ना ही कोई निश्चित आयतन, दोनों ही चीज़ें नहीं होती गैस में। ठोस और द्रव में ये दोनों चीज़ें होती हैं। ठोस में स्थिर आयतन होता है, ओ सॉरी गलत हो गया यहाँ पे, ठोस में निश्चित आकार होता है, गैस और द्रवों में नहीं होता। ठोस और द्रव में स्थिर आयतन होता है, गैस में नहीं होता। गैस में दोनों ही चीज़ें नहीं होती, ठोस में दोनों चीज़ें होती हैं, द्रव में सिर्फ और सिर्फ आयतन ही होता है। इस तरह से याद रख सकते हैं आप। अब आपने इसको पढ़ना है और ध्यान से देखिए। अब एक क्वेश्चन आ जाता है, तो रबड़ जो है हमारा, हम उसको तो खींच सकते हैं, आकार बदल गया तो क्या वह ठोस नहीं है? नहीं, वह भी ठोस है, क्योंकि यह बल लगाने पर हम इसका आकार बदल देते हैं। बल, बल हटा देंगे तो दोबारा अपना आकार ले लेगा वो, ठीक है। विभिन्न आकार के बर्तनों में रखने पर चीनी और नमक उन्हीं, अब उन्हीं बर्तनों का आकार लेते हैं। मैंने कटोरी में चीनी डाली तो चीनी ऐसे भर गई इसमें, अब गिलास में डालता हूँ वैसे भर गई। तो अब क्या कहेंगे हम, क्या चीनी ठोस नहीं है? चीनी भी ठोस है। क्यों? क्योंकि उसके एक क्रिस्टल को जब आप लोगे तो उसका आकार नहीं बदलता है, तो वह भी एक ठोस है। स्पंज क्या है? ठोस या ठोस है, लेकिन फिर भी यह संपीड़ित हो सकता है। हमने बोला ठोस को बल लगाने पर संपीड़ित नहीं कर सकते, जबकि स्पंज को तो कर सकते हैं। तो स्पंज के अंदर छिद्र होते हैं जिनमें हवा होती है, तो वो हवा निकलती है, इसलिए हम उसको संपीड़ित कर सकते हैं, अदरवाइज ठोस को हम संपीड़ित नहीं कर सकते। तो स्पंज भी ठोस है, ये सिर्फ उसकी हवा है जो संपीड़ित हो रही है, उसके अंदर की जो हवा थी वो निकल रही है, ठीक है। ये सब बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, इनको अच्छे से पढ़ना है आप लोगों ने, ठीक है। बाकी द्रव की भी वैसी ही चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं यहाँ पर। अच्छा, एक और बात, अब हम विसरण की बात कर रहे थे, हमने बोला ठोस के अंदर विसरण नहीं होता, लेकिन द्रवों में विसरण हो जाता है। आप देखेंगे कि पानी में हमने स्याही डाली थी तो एकदम घुल गई, विसरित हो गई, मिल गई उसमें अच्छे से, तो उसमें विसरण हो गया था, ठीक है। अब गैस भी आपस में विसरित हो जाती है, तो गैस में विसरण की स्पीड जो है ज़्यादा है, विसरण ज़्यादा स्पीड से होता है गैस में, जबकि द्रव में कम गति से होता है। दोनों में विसरण होता है, ठोस ए, द्रव में भी और गैस में भी, ठोस में नहीं हो रहा है, ठीक है। द्रवों को कुछ हद तक हो सकता है संपीड़ित कर सकते हैं हम, लेकिन गैस को अत्यधिक संपीड़ित किया जा सकता है। ठोस को अब हमने कहा कि बल लगाकर संपीड़ित नहीं कर सकते।
द्रव में भी लगभग वही पोजीशन आती है, हल्का फुल्का अगर उसमें संपीड़न होता है तो वो अलग बात है, लेकिन गैस का जो संपीड़न है वो अत्यधिक होता है। तो गैस को देखिए, सिरिंज है, इसमें हवा भरी है, जब इस पिस्टन को आप दबाएंगे तो वो नीचे तक चला जाएगा। यहाँ से बंद कर देना है आपने अंगूठे से या कॉर्क से, तो आप इस पिस्टन को दबा सकते हैं। तो जो गैस इतनी भरी हुई थी अब वो इतनी हो जाएगी, तो गैस को हमने दबा दिया, ठीक है, तो यानी संपीड़ित हो जाती है गैस, ठीक है। तो ये चीज़ आपने देखी है। अब हमने कहा है कि विसरण की गति अत्यधिक होती है, है ना। तो विसरण में आपने देखा कि जब हम घर में कहीं खाना बन रहा है तो उसकी सुगंध हमें दूसरे कमरे में भी आ जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो भोजन के कण हैं वो गर्म होते हैं तो गति में आकर हवा में घुल जाते हैं, और हवा में तो पहले से ही गति होती है कणों में, तो वो कण हवा के कण भोजन के स्वाद के कणों को अपने साथ ले जाते हैं और सब तरफ फैला देते हैं, तो हमें दूसरे कमरे में भी महक आ जाती है। तो गर्म खाने की भी खुशबू ज़्यादा आती है और उसका स्वाद भी ज़्यादा लगता है हमें, ठीक है। अब गैसीय अवस्था में ये सारा आपने पढ़ना है। देखिए एलपीजी के बारे में, सीएनजी के बारे में बोला है, यहाँ बताया है कि हमने गैस को देखो सिलेंडर में डाला है तो बहुत ज़्यादा प्रेस करके सिलेंडर में डाला होता है, सीएनजी में भी डाला था। वैसे ऑक्सीजन सिलेंडर जो हॉस्पिटल में होते हैं उसमें भी गैस बहुत ज़्यादा संपीड़ित करके डाली होती है, बहुत ज़्यादा गैस होती है उस छोटे से सिलेंडर में, ठीक है, क्योंकि संपीड़ित करके डाली होती है वो। तो ये प्रश्न है आगे, ये आपने करने हैं कल के लिए, ठीक है। और इस अध्याय को अच्छे से आपने पढ़ना है, आसान है, पहली भी छोटी क्लासेस में आपने इनको पढ़ा है, आपने ये कुछ इसकी विशेषताएं पढ़नी है और ध्यान से पढ़नी है अच्छे से। और बच्चों कल के लिए आप लोगों को एक छोटा सा काम है कि द्रव अवस्था और गैसीय अवस्था में आपको पता है कि विसरण होता है, ठोसों में विसरण नहीं हो पाएगा। तो द्रव और गैस में जो विसरण प्रक्रिया है, यानी कण एक दूसरे में जो समा जाते हैं, एक पदार्थ के कण दूसरे पदार्थ के कणों में बिना मिलाए वो मिल जाते हैं, क्योंकि उनमें द्रव और गैस में आपको पता है कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, इसलिए दूसरे पदार्थ के कण उन रिक्त स्थानों में समा सकते हैं, इसलिए उनमें एक विसरण प्रक्रिया होती है द्रवों और गैसीय गैस अवस्था में। तो आपने बताना है कि दोनों की विसरण प्रक्रिया में क्या अंतर है, ठीक है, और इनका जो संपीड़न है इसके बारे में भी पढ़ना है। लेकिन पहले आपने ये जो अंतर है दोनों के बीच में विसरण में ये करना है अच्छे से, और ये प्रश्नों के उत्तर भी आपने लिख के मुझे नोटबुक पर ये भेजने हैं। और कल के लिए आपको एक दशमलव चार कल जो हम पढ़ेंगे वह है क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकता है, यानी क्या ठोस द्रव में और द्रव गैस में और गैस द्रव और ठोस में आपस में अपनी अवस्थाओं को बदल सकते हैं। तो ये आपको जनरल सा टॉपिक है जो आपने थोड़ा सा आइडिया लेना है, कल मैं पहले पूछूंगा आपसे, और ये आपने होते हुए भी देखा है, ठीक है। और किन अवस्थाओं में आपको लगता है कि पदार्थ अपनी अवस्था बदल सकता है, ये आपने करना है होमवर्क, ठीक है। Okay, thank you.